इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है जो दौरे का कारण बनता है, यानि की फिट बैठता है. इस दवा का उपयोग विभिन प्रकार के दौरे मायो क्लोनिक, आंशिक शुरुवात और प्राथम इक्सामा नेकर टॉनिक क्लोनिक, यानि की या ग्रैन माल को नियंत्रत करने के लिए किया जा सकता है. यह भ्रम, बेकाबू, मरोर्ते आंदोलनों, जागरुकता की हानी और भाय या चिंता जैसे लक्षनों को कम करने में भी मदद कर सकता है. दवा आपको कुछ ऐसी गतिविधियों को करने की अनुमती दे सकती है, जिन्हें करने के लिए आपको अनिता मना किया जाता है या डर लगता है, यानि की, जैसे तैराकी और ड्राइविंग. इस दवा को काम करने में कुछ सब्ताह लग सकते हैं, क्योंकि खुराक को धीरे धीरे बढ़ाना पड़ता है, और इस दौरान आपको दौरे पढ़ सकते हैं. आपको इसे लेना जारी रखना चाहिए, भले ही आप अच्छा महसूस कर रहे हों और आपको कोई दौरा न पढ़ रहा हो. गुम खुराक से दौरे पढ़ सकते हैं, जब तक आपका डौक्टर आपको सलाह न दे, तब तक इस दवा का उपयोग बंद न करें. अपने चिकित्सक दौरा सलाह के अनुसार इसका प्रयोग करें या उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें. लेविपिल XR 750 टैबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है, लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए. लेविपिल XR 750 टैबलेट एक मिर्गी रोधी दवा है. यह तंत्रिका कोशिकाओं की सत्हों पर विशिष्ट साइटों, यानि की SV2A से जुड़कर काम करता है. यह मस्तिश्क में तंत्रिका कोशिकाओं की असामान्य गतिविधी को दबा देता है और विद्यूत संकेतों क प्रसार को रोकता है जो दौरे का कारण बनते हैं. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करक नोटिफिकेशन बेल को टन आन ओल नोटिफिकेशन पर सेट करें. धन्यवाद.